आज योगी जी खुद गड़ी महनत कर रहे हैं काशी के लोग तो देखते ही हैं कैसे योगी जी लगातार यहां आते हैं एक-एक विकास योधना की सभीच्छा करते हैं खुद उर्जा लगाकर कामों को गती देते हैं ऐसी ही महनत यह पूरे प्रदेश के लिए करते हैं हरे एक जिले में जाते हैं हरे एक काम के साथ खुद लगते हैं यही वजह है कि यूपी में बढलाओं के ये प्रयास आज एक आधुनिक यूपी बनाने में देजी से आगे बढ़ रहे हैं तुझे भी कई भार सोचना पड़ता है कि यूपी के कौन से विकास कारियों की चर्चा करूं कौन से कारियों की चर्चा छोड़ दूं नमस्कार दवायर में आपका स्वागत है मैं हूँ आर्फा खानम शेरवानी आज प्रधान मंत्री वारानसी या बनारस पहुचे वो उनका लोकसबा शेत्र भी है आपने दिन भर टीवी चैनल पर ये कवरिश देखा होगा आपने ये भी देख लिया होगा कि किस तरह से पंद्रा सो करोड की नई योजनाएं उन्होंने उसका उदगाटन किया है आपने ये भी देख लिया होगा कि उन्होंने जो है रोरो सर्विस की शुरुआत की है गंगा में और इसके अलावा कैसे उन्होंने ये बताया कि सौर साल में इतनी बड़ी आपदा थी और काशी ने दिखा दिया है कि वो रुकती नहीं है किस तरह से उत्रप्रिदेश के मु मैं बताती हूँ कि प्रधान मंत्री ने खुद ये कहा था अभी सिर्फ दो दिन पहले कि लोग जो टूरिस्ट स्टेशन्स पर जा रहे हैं वो मास्क नहीं लगा रहे हैं और इससे उन्हें चिंता हो रही है आप ये देखिए कि हिल स्टेशन्स पर जाने वाले लोगों पे उन्हें चिंता हो रही थे उनके लिए लेकिन उनकी रैली में कितने लोग यहां पर जमा हुए खासकर एसे वक्त में जबकि कोरणा की तीसरी लहर हमारे बिलकुल दर्वाजे पर खड़ी हुई है ये आपको उन्होंने नहीं बताया कि खुद प्रधान मंत्री की रैलियों इसके अलावा के बाकी विपक्षी नेताओं ने बिरैलिया की लेकिन प्रधान मंत्री से हम ज्यादा बेहतर रवये की उमीद करते हैं उन्होंने पश्चिम मंगाल में और बाकी अलग अलग जगों पर विधान सबा चुनावों के मदे नज़र ठीक जो सेकिन वेव आई उ मैं जहां देख सकता हूं मुझे लोगी लोग दिखते हैं बागी कुछ दिखता ही नहीं है और वो भी एक वज़ों में से जरूर वज़ा रही है जिसकी वज़ा से चुनावी रैलियों की वज़ा से कोविट नाइनटीन की जो सेकिन लहर हमें जो दूसरी वेव हमें देखने को मिली हो जिसकी वज़ा से कई सौ लोगों की मौते हुई और अब चाड़ लाख से ज्य महनत कर रहे हैं ऐसी ही महनत ये पूरे प्रदेश के लिए करते हैं हरे जिले में जाते हैं हरे काम के साथ खुद लगते हैं प्रदान मंतरी सेक्रों लोगों के सामने ये बात कह रहे हैं कि अभूत पूर्व काम किया है उत्तर पिदेश की सरकार ने हम उनकी मजबूरी समझ सकते हैं कि वो चुनाओ आने वाले हैं और खासकर पिछले दिनों जिस तरह की खबरें आएं कि उनके केंद्रिय नेतरत्व औ लेकिन उन लोगों से जरूर आप पूछे जिन लोगों ने अपनों को खोया इस पूरे कोरोना की दूसरी लहर के दौरान वो गंगा के किनारे जो दफनाई गई लाशे थी वो गंगा में जो उतराई गई लाशे थी जो तैर रही थी लाशे जो जो कबर बन चुकी थी उन कबरों के उपर से जो नोचे गए कपड़े थे कबरों को भी नोच लिया गया वो सब कुछ हमने आँखों के सामने हमने देखा उस सब पर से कैसे परदा डालेंगे प्रधान मंतरी उस सब पर कैसे परदा डालेंगे मुख्य मंतरी इस वक्त का जब इतहास लिखा जाएगा इ ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं ये तस्वीरें इस वक्त की गवाह बनेंगी प्रधान मंतरी जूट बोल सकते हैं मुखे मंतरी जूट बोल सकते हैं जो दर्बारी सरकारी मीडिया है वो जूट बोल सकता है जो बाबू है सरकार में बैठे हुए वो जूट बोल सकते है जो सरकार के पक्ष के लोग हैं, वो सब कुछ जूट बोल सकते हैं, अखबार जूट बोल सकते हैं, टीवी जूट बोल सकता है, लेकिन ये तस्वीरें जूट नहीं बोलेंगी, लोगों के आंसू जूट नहीं बोलते, लोगों की तकलीफें जूट नहीं बोलती, ना सिर्फ के स्टर पर भी देखिये हूं, राजजी के स्टर पर भी है, तकलीफ दुक होता है कि कैसे बिलकुल सीधे मूँ से, अंग्रीजी में कहते हैं, स्ट्रेट फेस के साथ कैसे प्रधान मंतरी इतनी बड़ी बड़ी बातें कर लेते हैं, जो जूट, जो सच से बिलकुल परे है, जिसका एक अंश भी जो है, वो सच नहीं माना जा सकता, उस वक्त आप याद रखिये कि कैसे खबरों को दबाने के लिए, उत्रफिदेश के सरकार ने, ये कहा कि जो भी उनकी च्छवी बगारने की कोशिश करेगा, जो भी अफवाह पहलाने की कोशिश करेगा, उसके खिल पाया जा सके, वो एक व्यक्ति वो जो घटना है, वो मैं कभी नहीं भूल सकती कि कैसे, इस व्यक्ति ने शिकायत की कि उसके नाना जी को उक्सिजन वो चाहता था नाना जी के लिए, और उक्सिजन मिलने से पहले ही या इस पर कोई अमल होता, उससे पहले ही इस व्यक्ति क जो होकर गुजरी उत्तर प्रिदेश की जनता किया वो सब कुछ भूल जाए और ये याद रखे कि प्रधान मंतरी ये कह रहे हैं कि अब भूत पूर्व तरीके से इस पर अमल किया गया है उबीद तो ये की जाती थी कि प्रधान मंतरी जखमों पर नमक छिड़कने या नमक रगड़ने के बजाए कुछ मरहम लगाया होता उन्होंने कुछ आंसु पूछे होते लोगों से इस बात को लेकर कम से कम इसको स्विकार किया होता कि हाँ हमसे गलती हुई है या हमें नहीं पता था ये सौ साल में जैसे उन्होंने खुद कहा कि सबसे बड़ा संकट आया है हमें नहीं पता था कैसे हम डील करें उस सब के बजाए उस सब पर पर्दा डाल कर ठीक इसी पर्दे की तरह जो आप अपनी तस्वीरों में देख रहे हैं जो अभी देखे ये तस्वीरें की जो सचाई ऐसी है जो बतसूरत है जिस पर पर्दा डाला जाए उस पर पर्दे डा तस्वीरें ये पत्रकार ने ट्वीट किया आप देख रहे हैं बताया गया कि शायद नाली खुदी हुई थे उस जगह पर और प्रधानमंत्री को वो नहीं दिखाना चाहते थे जो तस्वीर उन्हें अच्छी नहीं लगती इसलिए परदे डाले गए ये परदे आपने वहा देने से इंकार कर दिया है लेकिन उसके बावजूद उत्तर प्रिदेश सरकार इस पर जित पर अड़ी हुई है कि वो कामण यात्रा करा के रहेगी जैसे मैंने आपको बताया कि जो कुम्ब का मेला लगा हुआ था उसकी वज़ह से जहां करोणों लोग कुम्ब के मेले में खटे हुए और एक बड़ी वज़ह बनी जो सेकंड वेव आई करोणा की तब भी इस तरह का का काम किया गया कि उसको इजाज़त दे दे गए पूरी दुनिया में इसको लेकर बदनामी हुई कि कैसे भारत में न सिर्के भारत में कोविड नाइनटीन के मामलों में अजाफ पड़ा अब दोबारा एक खत्रा पैदा हो रहा है कामर यात्रा को लेकर जिसको बताया जा रहा है कि एक नया सूपर स्प्रेडर बन सकता है और बहुत सारे लोगों की जान खत्रे में आ सकती है यह समझ में नहीं आता कि आखिर उत्तर प्रिदेश सरकार क्यों इस जित पर अड़ी होई है और क्यों प्रधानमंत्री की मौजूदगी में महाँ पर अगर पब्लिकली भी ना सही तो प्राइविटली ही कम से कम इस चीस को हैंडली करने की कोशिश करते कि क्यों अपने सर पर ये आफद बुलाई जाए क्या ये मकसद है और उत्तर प्रिदेश में एक जमाने तक उन्होंने काम किया इसके अलावा उत्तर प्रिदेश की राजनीती को बेतरीन तरीके से समझते हैं अपनी तज्जूर बेकार निगाहों से रामदत जी सबसे पहले तो मैं इस बात से ही शुरुआत करना चाहती हूं कि प्रधानमंत्री को हमने देखा कि भरे कोरोना का मुकाबला किया कोविड-19 को हरा दिया तो यह सब तो हमने देखा लेकिन क्या ही माना जाए कि उत्तर प्रिदेश के चुनावों की कब विगुल बजग गया है यह कैंपेइन के शुरुआत की प्रधानमंत्री ने अगर सामान्य तोर पर इता विए अव्यंग कर रहा है लेकिन जहिर है कि नरेंदर मोदी जी वो भी अपने अप्षेत्र में सदेक्षेत्र में और उत्तर प्रदेश में आ करके इतनी तारीफ उन्होंने की तो हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि वो प्रधान मंत्री के अलावा बीजेपी के चीफ campaigner भी है मतलब सबसे बड़े vote catcher है वो और और प्रधान मंत्री मुझे लगता है वो दिन बारो महीने राजनीती ही करते है ले कि उत्तरप्रदेश में कुछ महीने में चुना होने वाले है ये बात अलग है कि ये एक सरकारी कारिक्रम था और तमाम जो कारिक्रम से सरकारी उनका उद्धाटन और शिलान्यास था आम तोर पर उसमें राजनीती की बाते नहीं कि जाती लेकिन अब उन्होंने अपनी पार्टी के चीफ मिनिस्टर हैं तो उनकी तारीफ बिलकुल इतने ज्यादा पुल बांधे उन आ जा रहा है कि बीच में दोरों के बीच में कुछ खटास आगी थी उन्होंने अर्वेंस शर्मा को अपने एक बहुती विश्वासपात्र अफसर को भेजा था कि टिप्टे चीफ मिनिस्टर बनाओ और योगी जी नाराज हो गए थे तो अब जबकि ये ताय कर लिया है प करके उन्होंने उनों के जले में नमक जैसा चिडख दिया है जिनके परिवार के लोगों को इलाज नहींAC दोरां या जिनके परिवार के लोगों को चुशन घाटों में जगहरू अपने जला अला कि ये भी कहा कि बनारस का बहुत लिकास हुआ जब कि बनारस से अगर आप खबरे देखिया अगबार में तो लोग कह रहें कि कितनी वहां दुरगती हो गई अभी थोड़ी सी बारिश होई थी और एक्दम सडकें जो है वो नाला बन गे इतनी गंगा जी का पानी पहली हरा हो गया प्रदूशन से जी हां और इससे पहले हमने ये भी देखा कि बनारस में ही कोविड नाइनटीन के वक्त जब ये पूरी दूसरी लहर चल रही थी तब जिस तरह से जो कियामत का मनजर था वो हम देख रहे थे कि जो बत्तरीन शहर जो मोस्ट अफेक्टिट थे उ को जानते हैं कि वो दुन्या के सबसे बड़े लोगत्र के नेता हैं आपको लगता है कि अगर ये मान लें कि चुनावी हिसाब से भी किया जा रहा है ये भी मान लें कि ये मुख्यमंतरी के साथ एक पुल बनाने की कोशिश है चुनाओं से ठीक पहले लेकिन क्या वो इस ब बेहतर क्या यह नहीं होता कि वो इस बात को स्विकार कर लेते हुए हां यह इतना बड़ा इतनी बड़ी महामारी थी हां हम से घलती हुई हां हम इसे ठीक से नहीं मैंज कर पाए हम माफी मांगते हैं लेकिन अब बहतर करेंगे हम विल्कुल आप सही करें थोड़ा घावों पर मरहम लगाना चाहिए था उनको क्योंकि देखिए बहुत तरह का नुकसान हुआ है पिछले कुछ सालों में एक तो आर्थिक नुकसान इतना ज्यादा हुआ है लोगों के नोकरियां चली गई है जो बाहर नोकरी कर रहे थे अ कोई परिवार नहीं है जिसमें जो निकट के किसी न किसी संबंधी की डेथ नहीं हो या लोग परिशान नहीं हो और इतना बद इंतजामी तो मुझे नहीं लगता कि और कई जगह हुई पनारस में ही जहां गये देखिए वहां ही पर अभी एच्व में इतना बड़ा आरव के सारे अस्पिताल डाक्टर बंद कर दिया गया उनसे कोई काम कोरोना के पिरेट में नहीं लिया गया भी एच्व में ही इतनी प्रॉब्लम आ गई थी कि वहां पर जो सेना के एक संस्ता है डियाडियो उसकी तरफ से एक टेंपरोरी हॉस्पिटल बनाया गया लेकिन को की नालों की आप कुछ बिल्डिंग्स का इनाउगरेट करके खाली या गंगा जी में एक वो मुसाफिरों के लिए बोर्ट चला के आप सोचे कि लोग खुश हो जाएंगे नहीं है मुझे लगता है या तो कहीं ने कहीं बहुत बड़ा कम्मुनिटेशन गैप हो गया है जैसा कि लोग कहते हैं कि यह लोग अपने एक चैमबर में रह रहे हैं और इनको सचाई का पता नहीं है ना तो यह सामाने वरकर से मिलते हैं ना इन तक सचाई जा नहीं पाती आखबारों को इन्होंने एकदम अगोशित समसर्थे बगई हैं तो ये भी हो सकता है कि इनको पता ही नहों कि लोग किन तकलीफों से बुझ रहे हैं यह भी आप ठीक कह रहे हैं कि एक तरह के ऐसे कुए में पहुंच गए हैं जहां पे सिर्फ इन्हें अपनी आवाज आती है यह वो लोग जो इनकी तारीफ करते हैं लेकिन अब चुकि जो भी घटना करम पेश आएगा कुछ हफते महीनों में उसको उत्रप्रिदेश चुनाव से ही जोड़ कर देखा जाएगा मैं आपसे ही जाना चाहती हूँ कि जिस तरह की भूमिका बन रही है जिसमें अभी कामड यात्रा को लेकर भी जिस तरह के तुष्टिक करन्ट हमने बहुत सुना था बहुत दशको कि कोई माइनॉरिटी अपीजमेंट होता है लेकिन पहली बात भारत में जो मैजॉरिटी मैजॉरिटी अपीजमेंट का जो एक बतसूरत चेहरा हम देख रहे हैं कि कुम्ब की वजह से आप देखिए वहां लाखों लोग करोणों लोग खटे हुए उसके बाद सेकोड़ों की जाने गई उसके बाद और डिरेक्ट कनेक्शन हम मिस नहीं कर सकते हैं इसको अब ये कामड यात्रा कराने पे जो जिद किये हुए हैं योगी अदितिनाथ और प्रधान मंतरी के मुख से ये बात भी नहीं निकली कि उस वक्त कोई बात चलिए पबलिकली ना सही तो प्र जाएंगे हावी हो जाएंगे तुम्हारे उपर तो तरह तरह की डर दिखाते हैं इसलिए देखिए जंसंख्या कानून लाए धर्वां तरण पर कानून लाए और पांस साल होने वाले हैं तो इनको बजाए अपनी उपलब्नियां बतानी चाहिए ना कि हमने कितने लोगों जो एजूकेशन सिर्टम आप देखिए कामणिया के आत्रा मैंने तो नहीं पढ़ा कि कामणिया लोग कोई उनके संगठन जित कर रहे थे कि हमको एलाओ किया जाए यह तो सरकार की ही तरफ से किया गया आप उनको एलाओ करने इतना जिद है और आप प्राइमरी स्कूल है तो अब यहीं पर दो सरकारे हैं एक पीजेपी की सरकार है उत्राखन में यहां भी पीजेपी की सरकार है वहां उनको रिलाइज हो गया चूंकि इस बार वहां कुम्ब की वज़े से पिथोरागार जैसी जबहों पर उचाई में जाके रिबॉर्ट विलिजेज में यह समय था कि अपनी उपलब्दियां बतानी चाहिए सरकार को कि भे हमने यह किया और अपनी उपलब्दियों के साथ जाना चाहिए पांस साल का जो है बिलकुल चार्ट लेके जाना चाहिए लेकिन यह बड़ा दुरभाग यह है कि फिर से आप ध्यान कीजिए कि जो 2017 का ही चुना हुआ था उसमें खुद प्रधार मंत्री जी नहीं यहां कबरिस्तान और इसमशान की तुर्णा करके जो है चुना के पेन की असर तो यह यूपी का दुरभाग है बिलकुल बहुत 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 शुक्रिया आपका रामदा तुरपाधी जी आप कह रहे थे कि वह नाकामी गिनारी अलगलग कानून लाकर अलगलग तरीके से लोगों को डरा कर यह सरकार क्योंकि शायद दिखाने के लिए बहुत कुछ है नहीं अब लगभग पांच साल गुजरने के बाद बहुत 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 शुक्रिया आपका बाचीत के लिए दवायर के और वीडि